Hello students, this is Raj Yadav and welcome to chalaak study YouTube channel. तो स्टूडेंट, जैसा कि आप सबको पता चल ही गया होगा कि सीबीएसई ने अपना ctet 2021 यानी जो ctet का एग्ज़ाम 31 जनवरी 2021 को हुआ था, उसका ऑफिशियल रिजल्ट्स है ना digilocker पर अपलोड कर दिया है। तो उम्मीद है कि आप सबको पता चल ही गया होगा और आप सबने अपना result download कर लिया होगा। तो उन स्टूडेंट्स को फिर से बहुत बहुत बधाई जिन्होंने अपना ये ctet क्लियर कर लिया है इस बार, और उन स्टूडेंट्स, वो स्टूडेंट्स जो अपना ctet इस बार क्लियर नहीं कर पाए हैं, थोड़े बहुत एक दो नंबरों से रह गए हैं, उनको आगे के लिए नेक्स्ट ctet एग्ज़ाम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ। ठीक है, उसके अलावा जो भी नए कैंडिडेट्स हैं उनको भी अपने आने वाले ctet एग्ज़ाम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ। वो अच्छे से मन लगा करके पढ़ें, और जिन स्टूडेंट्स का एक दो मार्क्स के लिए रुक गया है वो भी अच्छे से मन लगा करके पढ़ाई करें, इस बार उनका भी ज़रूर निकल जाएगा। ठीक है, तो बस यही एक छोटी सी जानकारी देनी थी और उम्मीद है कि आप सभी ने अपना result download कर लिया होगा। अच्छा, कई स्टूडेंट्स को जो है result download करने में भी दिक्कत हो रही है। कई कई स्टूडेंट्स का मैसेज आया था कि उनका result download नहीं हो रहा है digilocker पे, क्योंकि क्या हो रहा है कि वो ऐप से digilocker का जो एप्लीकेशन है उससे ओपन कर रहे हैं तो वहाँ जनवरी 2021 का ऑप्शन ही नहीं दिखा रहा है। तो अभी शायद एप्लीकेशन को अपडेट नहीं किया गया है तो एप्लीकेशन में नहीं दिखा रहा है, तो आप digilocker के वेबसाइट पर चले जाइए, ठीक है, digilocker dot G O V dot in पर, तो वहाँ पर अवेलेबल है, आप वहाँ से Download कर सकते हैं। तो ये तो आपको किस तरह करना है, मैं छोटा सा एक क्लिप आपको दिखा देता हूँ, है ना। मैं आपको वेबसाइट खोल के डायरेक्ट लाइव नहीं दिखा पा रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा सर्वर डाउन है, है ना। आप सभी स्टूडेंट ओपन करने में लगे हुए हैं तो सर्वर थोड़ा सा डाउन है इस वजह से, और इंटरनेट भी स्लो है इस वजह से मैं नहीं दिखा पा रहा हूँ। तो आप देख लीजिए, आप जिनका नहीं खुल रहा है वो किस तरह ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों को क्या करना है कि आप लोगों को अपना सबसे पहले अपना गूगल क्रोम ओपन कर लेना है और गूगल क्रोम में आपको digilocker dot G O V dot in search कर लेना है। यहाँ सर्च करने के बाद आपका ये ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा digilocker का। फिर यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ पे साइन इन का, ठीक है। आपको यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद साइन इन के लिए ये बॉक्स आपका खुल जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना यूज़र आईडी, ठीक है, अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पर इंटर करना है। यूज़र आईडी में आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक आधार, या तो आप अपना आधार कार्ड यहाँ पर एंटर कर सकते हैं या फिर मोबाइल नंबर, ठीक है। इसके बाद आपने आज, अच्छा, यहाँ पर एक यूज़र नेम का भी ऑप्शन दिया गया है। अगर आप लोगों ने कभी अपना यूज़र नेम सेट किया होगा तो आप यहाँ पर यूज़र नेम भी डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर सिक्स डिजिट का, सिक्स डिजिट का जो है सिक्योरिटी पिन यहाँ पर डालने के लिए कहा जाएगा। तो आप लोगों ने जो अपना पिन, सिक्योरिटी पिन सेटअप किया होगा वो आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपका वो अकाउंट ओपन हो जाएगा और अकाउंट एक बार जब आपका ओपन हो जाएगा तो फिर उसके बाद क्या करना है मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पर जैसे ही आपका अकाउंट खुल जाएगा तो कुछ इस तरह का पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पर से इस पेज में अगर ये ब्लैंक आता है ये वाला, तो आपको यहाँ पर सीबीएसई यहाँ पर चूज़ कर लेना है, यानी कि central board board of secondary education, या फिर ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर से आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट टाइप में अपना टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट करके ऑप्शन चूज़ कर लेना है, या फिर ये भी खुद ब खुद ऑटोमेटिकली ले लेगा, ठीक। इस जैसे कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये ये खुद ब खुद आ जाएगा आपका, ठीक है। फिर उसके बाद आपका उसका जो नेक्स्ट पेज आपका ओपन होगा वो कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा, ठीक है। आपको यहाँ पर आपका नाम जो है पहले से फिल किया हुआ यहाँ पर आ जाएगा, है ना। यहाँ पर आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर एंटर करना पड़ेगा, जो सी टेट का रोल नंबर है उसको। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मंथ ईयर मंथ जो है 2021 जनवरी बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर जो बॉक्स दिखाई दे रहा है उसको क्लिक करके वहाँ पर एक चेक का निशान आपको लगा देना है, है ना। वो क्लिक करने से ऑटोमेटिकली वो चेक हो जाएगा। और उसके बाद फिर आपको गेट डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपका डॉक्यूमेंट इशू हो जाएगा और आप उसको चाहें तो पीडीएफ फॉर्म में भी उसे डाउनलोड करके रख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा कि जिनका खुल नहीं रहा है वो किस तरह से ओपन कर सकते हैं और किस तरह से अपना Digilocker पर अपना result Download कर सकते हैं, ठीक है। तो अपना result download कर लीजिए और उसको पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड करके रख लीजिए, उसका प्रिंट आउट निकाल के रख लीजिएगा। तो ये बात थी। तो इसके अलावा एक बात और कि जैसे कई स्टूडेंट्स ये कह रहे थे कि उनका Digilocker में अकाउंट तो बना हुआ है लेकिन उनका डाउनलोड नहीं हो रहा है, कुछ उनका दिक्कत आ रही है। तो एक चीज़ मैं ये बता दूं कि पहले से कई लोगों का ये कहना था कि जो Digilocker यानी कि जो आधार कार्ड में जो नंबर लिंक है, ठीक है, मोबाइल नंबर जो लिंक है, लेकिन कई लोगों ने अपने सी टेट का फॉर्म भरते हुए दूसरा मोबाइल नंबर दिया हुआ था। तो कई लोगों का ये कहना था कि मोबाइल नंबर सेम होने चाहिए, यानी सी टेट का जो भरते हुए नंबर दिया था वो और आधार कार्ड में जो नंबर लिंक है वो सेम होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसी तो मुझे कोई बात नहीं लगी, नंबर से रिलेटेड ऐसा कोई दिक्कत उसमें नहीं आ रहा था। कई लोगों ने अलग नंबर दिया हुआ था, उनका result इजीली डाउनलोड हो, हो गया है। लेकिन हाँ, एक बात है कि कई स्टूडेंट्स का ये कहना है कि उनका रिजल्ट्स इस वजह से नहीं डाउनलोड हो रहा था क्योंकि नाम में थोड़ी मिस्टेक थी, ठीक है, नाम में आधार कार्ड में जो नाम है वो और उन्होंने सी टेट फॉर्म भरते समय जो नाम दिया था उसमें अगर थोड़ा भी अंतर है, थोड़ा भी अगर एक स्पेस का भी अंतर है, ठीक है, मान लीजिए किसी का नाम राम कुमार है तो आधार कार्ड में अगर उनका नाम राम अलग है और स्पेस करके अगर कुमार है और उन्होंने सी टेट का फॉर्म भरते हुए राम कुमार एक साथ लिखा हुआ है तो दिक्कत आ रही है। उसमें ये दिखा रहा है कि नेम मिसमैच्ड है ना, नेम मिसमैच्ड दिखा रहा है, यानी कि अगर नाम में थोड़ा सा भी अंतर है, एक स्पेस का भी अंतर है या एक डॉट का भी अंतर है, तो आपका सी टेट का result download नहीं हो रहा है। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं अगर जिनको इस तरह की कोई problem आ रही है तो उनको यही करना पड़ेगा, यही एक उनके लिए आखिरी उपाय है कि वो अपना आधार कार्ड जाके पहले अपना आधार कार्ड में नाम चेंज कराएं, है ना, वैलिड डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए अपना आधार कार्ड में नाम चेंज कराएं। फिर पता नहीं आधार कार्ड में नाम चेंज होने में कितने दो तीन दिन कितने दिन का समय लगता है, तो पहले एक बार आधार कार्ड में नाम वो चेंज हो जाएगा, सिस्टम में, आधार कार्ड के सिस्टम में नाम चेंज हो जाएगा, उसके बाद आप इजीली डी, Digilocker पर अपना सी टेट का result download कर पाएंगे। ठीक है, तो बस यही जानकारी थी। और बाकी स्टूडेंट्स ये कहूँगा कि क्लासेस हमारी तो चल ही रही हैं, है ना, regular N C R T history class six की अभी सीरीज चल रही है, तो वो रेगुलर उनके एक एक क्लास की वीडियो अपलोड हो ही रही हैं। इसके साथ ही हम लोगों ने पेडागॉजी भी स्टार्ट कर दिया है, माफ़ कीजिएगा सी डी पी स्टार्ट कर दिया है, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया है, एक क्लास उसकी वीडियो डाली जा चुकी है। तो आज किन्हीं वजहों से सेकेंड वीडियो अपलोड नहीं हो रही है, तो कल से फिर वो रेगुलर हो जाएगी। कल से रेगुलर रोज़ प्रतिदिन एक वीडियो आपके लिए अपलोड हो जाएगी। सुबह जो है N C R T history class six की वीडियो अपलोड हो जाएगी और शाम को या रात तक आठ नौ बजे तक आपके लिए सी डी पी की एक वीडियो, एक क्लास बिल्कुल अपलोड हो जाएगी। इसके बाद रेगुलर क्लास लगेगी। ठीक है, आप सभी लोग इस चैनल से जुड़ करके इस वीडियो को रेगुलर देखा करिए और अपना तैयारी किया कीजिए। ठीक है, जो स्टूडेंट ctet क्लियर कर चुके हैं वो आगे सी टेट की, माफ़ कीजिएगा, के वी एस की या के वी एस, एन वी एस, इन सब की तैयारियां कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी स्टूडेंट्स सी टेट की फिर से तैयारी कर रहे हैं वो, वो भी इस वीडियो से लाभान्वित हो सकते हैं। और जो पास हो चुके हैं, जो के वी एस, एन वी एस की तैयारी कर रहे हैं, वो स्टूडेंट्स भी आगे इन वीडियो की मदद से, क्योंकि उसमें भी एन सी ई आर टी पढ़ना तो कंपलसरी है, एन सी ई आर टी से ही उसमें भी क्वेश्चन आएंगे, है ना, और सी डी पी भी उसमें पूछा जाएगा। तो जो भी वीडियोस अपलोड हो रहे हैं उनके भी काम के हैं, और जो न्यू स्टूडेंट्स हैं या फिर जो फिर से सी टेट का एग्ज़ाम दे रहे हैं, ये उनके लिए भी लाभदायक साबित होगा। तो, तो आप सभी से यही कहना चाहूँगा कि रेगुलर वीडियोस अपलोड हो रहे हैं और रेगुलर क्लास ज्वाइन कीजिए, है ना। इसके अलावा ज़रूरी पीडीएफ जो हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी अपलोड किए जाएंगे, तो आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। chalaak study के नाम से ही टेलीग्राम चैनल भी है, तो आप सर्च करके उसको ज्वाइन कर लीजिए और रेगुलर सीडीपी के नोट्स आपको उसमें अवेलेबल हो जाएंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, बस यही जानकारी देनी थी। वीडियो पसंद आई होगी तो एक लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, अब मिलते हैं फिर से नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।